सिविक एक्षन प्लान के तथ केंद्री रिजर्व पुलिस बल सात्वी बटालियन की और से बुदवार को तिसरी प्रखण अंतरगत तिसरो गाउं के जरूरत मन गरीब ग्रामिनों, युवाओं, महिलाओं एवं बच्चों के बीच कंबल, लेखन समगरी, साडी, लुंगी, खेल समगरी समेत कई तरह के समगरियों का वित्रन किया। कारेक्रम के दौरान मुख्य रूप से सात्वी बटालियन के कमांडेट भारत भूशन जक्मोला उपस्तित थे। इस दौरान स्री जक्मोला ने कहा कि ग्रामिनों की सुरक्षा एवं किसी भी प्रकार के मदद को ल पर संपर्क करे। जिसके बाद त्वरित रूप से आपकी परिशानियों का समधान किया जाएगा। वहीं कमांडेंट ने नकसल विचारधारा से ग्रसित लोगों से मुख्य धारा में जुडने हेतु आवान भी किया। उन्होंने जानकारी देते हुए कहा कि भारत सरकार द्वारा लगातार लोगों की सुरक्षा एवं मदद को लेकर छेत्र के प्रगत्ती की और कारी योजनाये चलाए जा रही है। इन योजनाओं से सभी लोगों को लाभानवित होने की आवश्य रखता है। कारेक्रम में आसपास के ग्रामिनों ने बढ़ चलकर भाग लिया मौके पर सहाय कमांडेड जगदीश कुमार पांडे सहित तिसरो पिकेट के कई जवान उपस्तित थे। समनभा लविठा सकें। और कुछ सामगरियां हमारे पास रहती हैं जैसे की मच्छरदानी है, रेडियो है, साडी है, कंबल है और बच्छों के लिए स्टेशनरी का सामान, स्कूल में जाने के लिए बैग, और स्पोर्ट्स किट, स्पोर्ट्स गेर, स्पोर्ट्स जर्सी, यह सब जो आईटम्स जो हैं तमाम तरह के हम जो देते हैं, वालीबॉल किट है, फुटबॉल किट है, क्रिकेट किट है, तो यह सब हम different age groups को देख करके हम देते हैं और इस माध्यम से हम जनता तक पहुशनी कोशिश करते हैं जो गाओं के जनता हैं ताकि हम उनसे समन्वे बि की जान भारती जनोश्रधी केंद्र है पेहत सस्ती दवाईयों का एक मात्र संस्थान जिहां टुंडी रोड बावन्टोली मौरिस्थित भारती जनोश्रधी केंद्र जहां मिलता है तमाम दवाईयों पर 15-30 तक की आर्थिक शेल साथ ही यहां मरीजों को देखने के लिए मात्र 20 रुपए की सहायता रासी में चिकत्सक की भी सुविधा उपलब्ध है पुधान मंत्री भारती जनोश्रधी केंद्र के तहत पूरे देश में गरीब बेशहरा लोगों को सस्ती दवाईयां मिले वा दवाईयों की बज़ा से क किसी भी मरीज की जान ना जाए जिसके लिए यह अभ्यान चलाया जा रहा है एक बार सेवा का मौका अवश्रे दें किसी भी प्रकार की दवाईयों के लिए आज ही संपर करें हमारे पतार है बाभन टोली मोड दीपक इस्टोर के बगल में तुंडी रोड दिरिडी युक्रेन में फसे भारतिय छात्र छात्राओं को अपने देश वापस लाने एवं छात्र नवीन कुमार को गोली लगने से मृत्ति हो जाने की विरोध में जार्खन प्रदेश युवा कॉंगरेस के निर्देश अनुशाल बुद्वार की शाम गेडी युवा कॉंगरेस क अधक्षता में जंडा मैदान से लेकर टावर चोग तक कैंडल मार्च निकाला गया। इस दोरान दो मिनिट का मौन रखकर मृत छात्र नविन कुमार को श्रधांजली दी गई। पुरेशी, बेलाल आमद, बबलू, विकी कुमार समित कई लोग मौजूद रहे। कि कि का मौनअचर ग्याओंद दे लोग मौन नविघ। कि कि के लूड़ कि की ओृबल कि और का तर अवज। पुर को है g 55 बढाद घाल कि कि अवज। इस तरह से पिछले दिनों से हम लोगों ने सोशल मेडिया और नियुज चैनलों के मात्यम से देखा होगा कि युग्रेन में जो युग्रेन और उस्टिया के बीच अमला का चलसिला जा रही है हमारे भारतिये चात्र चात्राओं को काफी समस्या आ रहे हैं कुछ लोग वहां फस्टे हुए हैं उनको सरकार लाने में पूरी तरह से असमर्थ है और उसी दावरान एक चात्र नवीन कुमार की नृत्ती हो गई बोली लगने से वो काफी निंदनिये हैं जो भाग पूर्ण है मैं चेंदर सकार से विजस मंत्री से यह मांग करता हूँ कि हमारे सभी भारतिये चात्र चात्राओं को विलंभ वापस लाने का परकिरिया तवरित की जाए उनने के गृड़ी विधान सभा प्रभारी राजसिना वाड नमर 18 जिन्जरी महला पहुँचकर वहां के निवासी मनोज कुमार से मिलकर कई समस्याओं से अबगत हुए इस दोरान बताया गया कि इन छेत्रों में पानी की समस्या बिगत पांच सालों से जियों की त्यों बनी हुई है लोग पानी के लिए तरस गये हैं इधर राजसिना ने का कि नेता वोड के समय कई वादे करके जाते हैं लेकिन जीत मिलते ही सारे वादों को भूल जाते हैं जिसके कारण जनता की समस्या ऐसी की तैसी बनी रहती है। वहें जनकारी दी कि जिन जिन वाडों में पानी की समस्या है, वे 10 मार्च सुबह 11 बजे अपने साथ पानी के बरतन समित अने बरतनों को लेकर नगर निगम पहुँचे जहां निगम का घिराव किया जाएगा। अर भी ऊए चेत्रों में पानी का भ़ारी किल्लत है और भागपा माले को इन्हों ने याद किया है, भागपा माले भी ग्यापन देगा। और 10 मार्च तक अगर सही नहीं हो जाता है इस जगापे, तो पूरे वाड को ध्यान में रखते हैं वे सभी वाड से निवेदन है कि 10 मार्च को 11 बजे नगर निगम पहुचे जहाँ जहाँ पानी का किलत है हड़िया डेक्ची लेके पहुचे इससे क्या होगा नगर निगम को एक थोड़ा सा लगेगा कि लोग अक्रोसित है लोग अंदोलन करने को बात दे हैं और सभी वाड कमिशनर से मेरा निवेदन है कि आपके छेतर में जहाँ पानी का प्रोब्लम है जहाँ नाली का प्रोब्लम है जहाँ गंदगी का प्रोब्लम है जनता आपसे बात नहीं कर पा रही है कोई दिकत नहीं आप हैं आप से निवेदन है कि आप जोर तोर से थोड़ा सालग कर गर्मी स्टार्ट होने वाला है और पानी का तुरंट और तुरंट उस पर ध्यान दें और नई तो माले है भाग्पा माले है हर जगा का उजागर करेगा एक एक वार्ड में जाके उजागर करेगी कि आखिर करें जितने भी पदा दिकारी है और जो पानी शाप्लाइ से जितने भी र्लेटेड है जो भी इंडिनियार हम कहना चाहते हैं जो कि सिर्फ आर जो पहीं करिए जहां पर कुछह आता है बल्कि उस जगह वह बहुत धिकॉत ता है यहां प्शाब कर दिका थे हां पती चल बुधवार को कई लोग नगर निगम कारियाले पहुंच कर निगम के अर्बन प्लानर मंजूर आलम को एक आवेदन सोपा वहीं आवेदन लेने के बाद अर्बन प्लानर ने कहा कि जल्द इस कारे पर ध्यान दिया जाएगा जिंजरी महला में कुछ वाट सप्लाई का प्रॉब्लम है जिंजरी महला में डोड में तो इसको लेकर के भागपा मालेक के रजे सिनहा जी के माद्यों से एक आवेदन अखिप राफ हुआ है इस आवेदन के आलोग में कल हमारी टीम वहाँ पे जाएगी हमारे टेक्निकल टीम और इसकी फिजबिलिटी को चेक करा करके जो भी पॉस्पल हुआ हम लोग इसको दूर करा करके समस्यारा समाधान करने के कुशिस करेंगे भाजपा प्रदेश कारे समेती सदस्यर सुरेश साव ने मंगलवार को शास्त्री नगर इस्थित अपने आवास में एक प्रेशवारता का आयोजन किया प्रेशवारता के दोरान उन्होंने सदर विधायक सुधिविक कुमार सोनु पर निशाना सात्ते हुए कहा कि विधायक के संबंद नक्सलियों के साथ है उन्होंने सदर विधायक पर भू माफियाओं को शनरक्षन देने का भी आरोप लगाया है प्रेस्वार्ता में पार्टी के सोचल मेडिया प्रभारी मनोज मौर्या, राजैस जैस्वाल एवं लोहा सिंग वह किसान मोर्चा के नेता भी मौजूद रहे कहा कि सत्ता के शनरक्षन में जमीन का अवैद खेल चल रहा है, वहीं भूमाफियाओं को सदर विधायक सुधिवी कुमार सोनु का शनरक्षन भी मिल रहा है कहा कि कुछ दिन पहले पांडेडी जमीन विवाद में जहामुमों समर्थकों ने भाजपा नेता अशुक के स्री समेत उनके परिवार के पांच लोगों को पीट-पीट कर जख्मी कर दिया था वहीं पचंबा के बोड़ों में उशा कुमारी के पुस्तैनी जमीन पर भी एक जहमुमों समर्थक और वाड़ पार्शत प्रतिनिदी जेसी भी चला कर प्रोसेसिंग प्लांट में भी तोड़कोड किया था वहीं प्रेश वार्थक के दौरान अस्थानी प्रशार्शन द्वारा भारतिय शंखिकी संथान की जमीन को भो माफियाओं से मुक्त कराने को लेकर काफी शराहना की मौके पर सुरेश शाव ने कहा कि पुलिस ने कुख्यात नक्षली भगवान किस्कू को गिरफतार किया है लेकिन विधायक नक्षली को लेकर सीम से मिलने गए और वार्था कर कहा कि इन्हें पुलिस द्वारा नक्षली का कर परिशान किया जा रहा है मौके पर भाजपा नेता ने पुलिस से अस्पष्ट करने को कहा कि ग्रफतार भगवान किस्कू नक्सली है या नहीं परशासन उसे गिरफतार करके जेल भेज देती है और परशासन कहती है कि यह दुर्दान्त माववादी है तो हम सिद्व विदायक जी से इतना आगरह करते हैं कि आप जनता के सामने आकर करके असपष्ट कर दिजिए यह खुलासा किजिए कि भगवान किसकू जिसको पुलिस दुर्दान्त माववादी बता रही है उससे आपका संबंद क्या है अगर वह सही में माववादी है तो निश्ची तुरुप से चिंता का विश्य है कि विदायक जी का माववादियों से क्या संबंद इसको असपष्ट करना चाहिए और अगर वह निर्दोस है तो उसको भ भू माप्याओं के द्वारा उस जमीन को कब्जा करने के लिए लोग आतूर है तो मेरा तो क्योंकि यहां के जिला परशासन से अभी उपायुक्त महोदे भी आये हैं गिरीडी में भू माप्याओं का कहर लगातार जारी है और समय समय पे यह बाते सामने आई है और गिरीडी की जिला परशासन ने तस्परशा दिखाते हुए और जमीनों को मुक्त भी कराया है लेकिन भू माप्याओं के खिलाप जो कारवाई होनी चाहिए थी वो कारवाई नहीं हुए इसके चलते भू माप्याओं का मनुबल बढ़ा हुआ है और उसी के कारण आप देखेंगे कि अभी तुरंत में पांड़े दिमेक जमीन के मामला को लेकर करके ही खुनी संहर्स हो गिया है और हमें लगता है कि जिस तरह से भू माप्या का मनुबल बढ़ा है तो हम चुकी पचंबा बस डिपू जमीन जो है वो हाई प्रोफाइल मामला है उसमें बाबुलाल मरांड़ी जी ने सरकार को जाच के लिए पत्र भी लिखा है अभी तक जाच चली रही है मामला नयाले में भी है और जब तक जाच रिपोर्ट नहीं आ जाता है मामला नयाले से कोई फैसला नहीं आ जाता है तब तक कम से कम उस जमीन को परशासन सुरच्छित रखे ये मेरा परशाशन से आगरा होगा और अगर किसी तरह का कोई भू माफिया किसी तरह का जमीन कबजा करने को ले करके कोई काम करती है तो निश्चित रूप से कठोर कारवाई होनी चाहिए चुकि भू माफियाओं का जो मनुबल दिखता है वो निश्चित रूप से हमें लगता है कि कहीं ने कहीं से सप्ता का संदच्छन लगता उसे प्राप्थ है चुकि बिना सप्ता के संदच्छन प्राप्थ किये हुए इतना मनुबल हाई नहीं हो सकता ये ज्याँच कभी से है गिरडी प्रखन अंतरगत सिखदार डी पंचायत सचीवाले में निश्चुलक नेत्र जांच शिवीर लगाया गया शिवीर में देवघर से आये नव भारत जागरिती संस्था से नेत्र चिकित्सक डॉक्टर विकास कुमार के द्वारा पंचायत के सैक्रों लोगों के आंखों का निश्चुलक जांच किया गया मौके पर पंचायत के कई गनमाने उपस्तित थे वहीं शिवीर को लेकर संस्था की डॉक्टर विकास ने कई महतोपूर्ण जानकारे दी आज गिर्णी वलो का अंतरजाट तिक्दारटी पंचायत में निश्चुलक नेतर जांच सिर्टायजिन किया गया है इस पंचायत के लोग लगभग 40-42 अभी तक आंख जांच अपना निश्चुल करवा चुके हैं कुछ लोगों की चस्मा के आसकता पड़ा है निश्चुलक को ड्रोग के आसकता पड़ा है उन लोग को प्रिस्क्राइब कर दिया गया है अभी तक चार से पांच लोग मोतिया बिन भी चिनीद कर दिया गया है बाकी अभी लोगों का इलाज चल रहा है जन्यवाद। महाशिवरात्री के दूसरे दिन गृड़ी के जामबादि स्थित बाबादु खरणनाथ मंदिर में विभिन्न राजियों से जलाविसे घेतु हजारों की संख्या में श्रधालू पहुंचे। मौके पर मंदिर से सटे उसरी नदिर में श्रधालू अस्तान एवं कलस में जलभर कर महाकाल के जैकारे के साथ कतारबद होकर शिवलिंग पर जलाविशे किया। इधर मंदिर समीति के द्वारा मंदिर प्रांगन में भव्य मेले का भी आयोजन किया गया था। मौके पर श्रधालू पूजा आर्चनाकर मेले का जम कर लुद्प उठाया। मेले में आकर्शक जूले तारा माची समे तरह तरह की मिठाईयों वा महलाओं के स्रिंगारे तूप कई स्टॉल भी लगाये गये थे। वहीं भीड को दिखते हुए सुरक्षा विवस्था भी चाक चौबन थी। मौके पर आई आरबी वा पिकेट पुलिस के जवान सुरक्षा में तैनात थे। जवाद के सबीस के टिखते हुए सुर्ण के चारत थे। जवाद के सबस्टत है करें है नीया है कि अपर अगए झारें आख गैसे पीं है कि अजयth GKP्रॉले ऐसे कि अखीड कि अद्राजिन दे आखिया来ता है भीओ अला दोवल्क फरम उक्टी के अखिया करें और भीओ शिंविंट एक बाल चिजा एक कि बाते हृ से जिदने झाल चिदने ऑते हृ संखे साथ संजना कुमारी जो बंदाबाद के रहने वाली हैं बाबा इनके परिवाद करें और उनका परिवाद कुछ अवसिदान करके जाएं और पुन्नी के भागी बने वहा करते हैं जो वहा करने की बने परिवादे इनका लेखसें में। बिर्णी स्वास्त केंद्र एवं बी आर्सी सिक्षा विभाग को बी सुत्री अधर्च इतवारी वर्मा उपाध्यर्च प्रमोत कुमार वा सदस्य कृष्णा कुमार वर्मा समेत असलम मलिक ने निक्षन किया मौके पर सभी सदस्यों ने स्वास्त केंद्र में सभी को पारदर्शित रूप से काम करने को लेकर सक्त चेतावनी दी वहीं कहा कि किसी भी प्रकार की परिस्तानी हो तो वे बी सुत्री अधर्च से सीधे संपर्ग करें ताकि समस्या का निस्पादन किया जा सके वहें बी आर्सी में बी पियो से मिलकर स्कूलों में मद्यान भोजन बन रहा है अथवा स्कूलों में किसी भी प्रकार के संसादन में कमी तो नहीं है इसका जायजा लिया बर्मा आज स्वास्त केंद्र बढ़नी में बढ़नी के चिकत सब्सकारी से मिलकर वहां के जो ऑपिडी है और पुरी जो लोगों से परिशे के दोरपाज हम गये थे लोगों से हमने परिशे लिया और लोगों को मैंने कहा कि पार्दस्ता के रूप में आप लोग काम कीजिए कुछ कमियां उन्होंने हमें बताया हमने का इसका मैं भरपूर परियास करूगा वो दिलाने का अब ब्यार्शी भावन भी गये थे सब्सक्राइब क्या मांगे व्यार्शी भावन में हम लोग गये थे आज कि कितने विद्याले आपकी पूरी परख़न में चल रहा है तो मने जो भोजन का कारशकरम जो चलता है वो अभी बंध है तो इसलिए मुलों लिष्ट माका की कहां का आपने भेजा वो इसे जगा पर निरचन करेंगे और जदी भुईनाव कास मुलों का बंध है तो क्यों बंध है हमों जाती कुछ है